Hello everyone, welcome to DCM classes. आज BBA पार्ट थर्ड में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके सब्जेक्ट है Cost & Management Accounting, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चों को टेंशन होती है कि सर ये सब्जेक्ट्स में क्या आने वाला है, न्यूमेरिकल, थ्योरी, बहुत सारी क्वेरीज आती हैं कि सर केवल थ्योरी से काम चल जाएगा क्या? तो नहीं, केवल न्यूमेरिकल से भी काम नहीं चलेगा और केवल थ्योरी से भी काम नहीं चलेगा। यहाँ आपको दोनों चीज़ें मिक्स करनी पड़ेंगी। रीज़न क्या है वो अभी मैं आपको बताऊंगा, प्रीवियस ईयर के पेपर में आपको शो करूंगा। केवल न्यूमेरिकल बेसिस पे जाते हो तो भी खतरनाक है और केवल थ्योरी बेसिस पे जाते हो तो भी खतरनाक है। ठीक है, तो आपको दोनों का मिक्स करके जाना पड़ेगा। अब क्या थ्योरी करना है, क्या न्यूमेरिकल करना है, वो सब हम यहाँ देखेंगे। तो यहाँ पर Cost & Management Accounting का सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं, syllabus. और जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, देखो बहुत बड़ा syllabus नहीं है। हाँ, हालांकि चैप्टर्स जो आपके हैं उसमें जब क्वेश्चंस आप करें तो वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस हैं, ऐसा नहीं है कि एक मेथड आपने कर लिया तो सारे क्वेश्चन वैसे हो जाएंगे। ठीक है, कोई भी चैप्टर है आपने उसके एक या दो क्वेश्चन कर लिए तो वो क्वेश्चन चैप्टर कंप्लीट नहीं होगा, उसमें बहुत अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस हैं, तो आपको प्रैक्टिस जो है वो नंबर ऑफ क्वेश्चंस की करनी पड़ेगी। ठीक है, तो प्रॉपर आपको पढ़ना पड़ेगा इसको। केवल ऐसे नहीं है कि आपने कहीं से भी एक दो क्वेश्चन यूट्यूब से देख लिए कि मेरा चैप्टर क्लियर हो गया, नहीं होगा। आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। कॉलेज में भी आपने पढ़ाई की है, कुछ लिमिटेड क्वेश्चंस करवाए हैं तो टॉपिक समझ में आ गया, लेकिन उसके अलावा आपको अपने बुक्स के वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ठीक है, फिर कह रहा हूँ किसी चैप्टर में तीन या चार क्वेश्चन करने से आपका वो चैप्टर क्लियर नहीं होगा यहाँ। ठीक है, चलिए <clears throat> सबसे पहले इसका syllabus देखें अपन। पहली यूनिट में आपके Cost Accounting जो पहला इंट्रोडक्शन का है वो आपका क्या है, थ्योरी का क्वेश्चन है। फिर उसके बाद एलिमेंट ऑफ कॉस्ट, ये जो स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनता है उसका समरी यहाँ एलिमेंट ऑफ कॉस्ट में दे रखी है, पाँच सात क्वेश्चन दे रखे हैं, ज़्यादा नहीं है। हालांकि इसका डिटेल में जब अपन सेकंड यूनिट में यूनिट और आउटपुट कॉस्टिंग पढ़ते हैं तो उसमें यही चीज़ है, लेकिन वहाँ डिटेल में है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं और अलग-अलग तरह के क्वेश्चन हैं। बनाना स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट ही है, लेकिन जब आप क्वेश्चंस करोगे तो बहुत अलग-अलग तरह के क्वेश्चन मिलेंगे, प्रैक्टिस ज़्यादा करनी पड़ेगी। फिर उसके अलावा दो चैप्टर्स में छोटे हैं, एक तो मेटल कॉस्ट, अच्छा चैप्टर है, छोटा चैप्टर है, और एक लेबर कॉस्ट, इसके अंदर भी आपके क्या है, लेबर एक तो कॉस्ट कंट्रोल फर्स्ट मानते हैं, एक सेकंड होता है जिसमें लेबर का रेमुनरेशन निकालते हैं। तो उसमें भी मैंने कहा केवल एक या दो या तीन क्वेश्चन करने से नहीं होगा, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। ठीक है, अब एक बार जब अब अभी मैं आपको पेपर दिखाऊंगा तो न्यूमेरिकल बहुत ज़्यादा आया हुआ था, उसमें केवल थ्योरी पढ़ के जाते हो तो आपका नहीं सिस्टम सेट होता। अभी प्रीवियस ईयर का पेपर भी देखेंगे तो इसमें ये एक थ्योरी है, बाकी न्यूमेरिकल है। अब आप सोचे सर ये मैं थ्योरी पढ़ के चले जाऊँ हो जाएगा काम, लेकिन ऐसा नहीं है। इन चैप्टर में से भी एक न्यूमेरिकल आ गया, एक थ्योरी दे दिया तो क्या कर लोगे, वो नहीं आया तो क्या होगा, ठीक है। तो आपको थोड़ा बहुत न्यूमेरिकल साथ में करके जाना पड़ेगा। अब न्यूमेरिकल करने का एक फ़ायदा और है, जैसे मान लो आप मेटल कॉस्ट की न्यूमेरिकल करते हो, अब वो न्यूमेरिकल नहीं आया और उससे रिलेटेड कोई थ्योरी क्वेश्चन आ गया, तो मेटल कॉस्ट कंट्रोल में जितना भी आपने फॉर्मूले मेथड्स वगैरह देखे हैं उनको थोड़ा लैंग्वेज में समझा के, उनके फॉर्मूले समझा के, मन से एग्जाम्पल फिगर्स लेके एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखा सकते हैं। तो आपने न्यूमेरिकल पढ़ा होता है तो अपन थ्योरी भी उसका अटैम्प्ट कर सकते हैं। जैसे लेबर कॉस्ट का है तो इसमें अलग अलग मेथड्स हैं। अब methods of labour labour remuneration पूछ, पूछ लेते हैं, मेथड्स ऑफ लेबर रेमुनरेशन, तो फिर होता क्या है उसमें जितने भी मेथड्स पढ़े वो अपन एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो थोड़ा बहुत आपको पढ़ना पड़ेगा। सेकंड यूनिट में केवल दो ही चैप्टर हैं, ओवरहेड और यूनिट आउटपुट कॉस्टिंग, ठीक है। एक बार जब देखें तो दोनों ही न्यूमेरिकल आ गए थे, दोनों ही न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गए थे, ठीक है। तो ये आपके दोनों वैसे प्योर प्रैक्टिकल हैं। फिर उसके बाद थर्ड में देखें तो एक Management Accounting, ये तो प्योर थ्योरी, तो इसमें तो हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, इसमें से एक थ्योरी आएगा और इसमें से मार्जिनल कॉस्टिंग और मैनेजरियल डिसीजन जो है उसमें फिर न्यूमेरिकल आ, आता है। फिर इसके अंदर दो चैप्टर है, बजटिंग और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। एक साल दोनों ही न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गए थे, बजटिंग का भी आ गया था और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का भी आ गया था। और ये भी अच्छा चैप्टर है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, जो अगर आप कर लेते हो बहुत अच्छी तरह से तो उसमें न्यूमेरिकल भी इजी है, मेटल वेरिएंस और लेबर वेरिएंस है, और थ्योरी अगर आता है तो वो उसमें भी वेरिएंसेस ही पूछते हैं, तो मेटल वेरिएंस लेबर वेरिएंस को थोड़ा थ्योरेटिकल समझा के वही फॉर्मूले वगैरह लिख के अपन एक्सप्लेन कर सकते हैं। स्टैंडर्ड ये बजटिंग में देखें तो flexible budget, cash budget, functional budget थे अलग अलग, तो वो बजट भी बहुत ईजी थे, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, जिसमें ज़्यादा चांसेस जो होता है फ्लेक्सिबल बजट या कैश बजट के आने का चांसेस रहता है। फिफ्थ यूनिट है रेस्पॉन्सिबल अकाउंटिंग और एक्टिविटी बेस्ड है। लास्ट टू ईयर से, दो साल से तो दोनों में थ्योरी आ रहा है, हालांकि ये पूरा थ्योरी है, कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन दे रखे हैं बुक में लेकिन आते नहीं, ये पूरा थ्योरी है। और ये जो आपका है एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग, तो इसके अंदर न्यूमेरिकल भी है और न्यूमेरिकल बहुत ईजी है, तो अगर आप न्यूमेरिकल करोगे तो थ्योरी भी आराम से हो जाएगी इसकी, और न्यूमेरिकल करोगे तो बहुत ईजी है। क्या क्वेश्चन आया हुआ है मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। तो कंपेरेटिवली टोटल बारह चैप्टर हैं, बारह में से भी अगर अपन प्योर थ्योरी देखें, प्योर थ्योरी, तो एक, दो और ये तीन, तो अगर ये तीन हैं, इनकी थ्योरी पढ़े तो बाकी नौ चैप्टर बचे, तो बहुत इजी है। न्यूमेरिकल पोर्शन आप इसका कर सकते हो। फाइनल ईयर है, रिस्क आपको नहीं लेना है, अच्छी तरह पढ़ना है। कई बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं, कोई कैट की तैयारी कर रहा है, कोई किसी और चीज़ की कंपटीशन की तैयारी कर रहा है। अब कैट की इनकी तैयारी के अंदर एकेडमिक रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा ज़रूरी है भाई। आप जहाँ पढ़ रहे हैं, कैट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो वहाँ पूछना, कैट का एग्जाम दे लिया बहुत बढ़िया बात है, लेकिन एकेडमिक रिकॉर्ड नहीं बन पा रहे। कई तो ऐसे बच्चे हैं जो कैट या सीमेट का एग्जाम देकर और कहीं कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं और यहाँ बैक रह जाती है, तो बहुत दिक्कत, बहुत बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने प्रॉब्लम फेस की है। तो थोड़ा सा एक डेढ़ महीने की बात है, एकेडमिक पे हल्का सा फोकस कर लीजिए। थ्योरी सब्जेक्ट जो हैं उनमें भी हमने सेपरेट डिस्कस किया है और बाकी सब्जेक्ट्स का और भी करेंगे। थ्योरी सब्जेक्ट भी बहुत ईजी है, न्यूमेरिकल भी बहुत ईजी है, और हमने पूरा कोर्स अवेलेबल, न्यूमेरिकल भी पूरा कोर्स अवेलेबल करा रखा है ऑनलाइन ऑफलाइन, और सारे जो थ्योरी सब्जेक्ट हैं उनके भी ऑनलाइन कोर्स प्रोवाइड करवा रखे हैं। आप आराम से डेली का एक यूनिट लेके बैठ सकते हो, वीडियोस समझा रहे हैं, समझा, नोट्स हमारे पास प्रॉपर हैं, उन नोट्स को पढ़िए और अपने नोट्स बना के और उन्हें आराम से याद कर सकते हो। थ्योरी न्यूमेरिकल दोनों चीज़ें अवेलेबल है। DCM classes का ऐप जो है वो एक बार मैंने कहा था आप डाउनलोड कर लेना। DCM classes का ऐप play store पे मिल जाएगा। जो आईफोन यूजर्स हैं उनके लिए जो है आईफोन यूजर्स माई इंस्टीट्यूट ये ऐप ओपन करना, आईफोन यूजर्स के लिए कह रहा हूं। फिर उसमें वो एक ORG code पूछेगा, तो YKHIE ये आप डाल दीजिएगा, तो फिर हमारा जो DCM classes का ऐप है वो डाउनलोड हो जाएगा। बाकी कोई दिक्कतों को समझ में नहीं आया तो आप कॉल या WhatsApp कर लेना, ठीक है। तो ये तो है syllabus. अब मैं आपको प्रीवियस ईयर का जो पेपर है पहले वो दिखाता हूं कि भाई लास्ट ईयर क्या आया था। चलिए देखिए, ये 2023 का पेपर है। फर्स्ट यूनिट की अगर बात करें तो पहला तो जो फर्स्ट Cost Accounting का इंट्रोडक्शन था, तो देखो what is the meaning of cost accounting, explain briefly the objects and advantage of cost accounting. तो अभी लास्ट ईयर तो बहुत इजी क्वेश्चन आया था भाई, ठीक है, लेकिन अब इस साल आने का चांसेस इसका कम रहेगा। अच्छा, नेक्स्ट आपका जो है वो ये क्वेश्चन आया था मेटल कंट्रोल का, बहुत ईजी है, सिंपल। आपको क्या है, reorder level, minimum level, maximum level और एवरेज स्टॉक लेवल पूछा है, ठीक है। ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आप पांच मिनट में कंप्लीट कर सकते थे ये। तो दूसरा यूनिट अगर अपन देखें, सेकंड यूनिट में देखो, एक तो ओवरहेड का, explain the process of distribution of overhead, ठीक है, ये थ्योरी का आ गया, और उसके साथ जो मैंने आपको यूनिट और आउटपुट कॉस्टिंग का बताया था उसका न्यूमेरिकल आ गया, जिसमें आपको स्टेटमेंट ऑफ क्या बनाना था, कॉस्ट बनाना था और प्राइस निकालनी थी, टेंडर प्राइस निकालनी थी। फिर उसके बाद थर्ड में देखें तो थर्ड में मैंने कहा एक तो थ्योरी होता है ये Management Accounting का, तो देखो meaning, scope, objective Management Accounting, ठीक है। तो इस चैप्टर को तो बहुत अच्छी तरह कर लेना थ्योरी भाई, ठीक है। अगर न्यूमेरिकल नहीं सेट होता तो वो अपन थ्योरी वाला तो उसको अपन को कहीं छोड़ना ही नहीं, पता है कि Management Accounting में से आएगा ही आएगा थ्योरी का एक क्वेश्चन। न्यूमेरिकल भी देखें तो इसमें आपका application of marginal costing in decision making है, तो बहुत इजी क्वेश्चन है ये, ब्रेक इवन पॉइंट वाले थे ना वैसे ही। तो देखो फिक्स कॉस्ट, प्रॉफिट और पीवी रेशियो गिवन है, आउटपुट गिवन है, आपको सेलिंग प्राइस निकालना है। और इसमें दूसरा क्वेश्चन भी है फिक्स कॉस्ट और ब्रेक इवन पॉइंट, और ये लिखा हुआ है, इसमें भी आपको सेलिंग प्राइस कैलकुलेट करना है। तो बहुत क्या है भाई, इजी। फिर फोर्थ यूनिट की बात करें तो फोर्थ में देखो flexible budget and discuss the merits and demerits, तो ये तो थ्योरी का हो गया। और न्यूमेरिकल आपका आ रहा है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, लास्ट दो साल से स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का क्वेश्चन आ रहा है भाई, ठीक है। तो बहुत इजी होता है, इसके अंदर केवल एक टेबल बनानी पड़ती है, पाँच छः फॉर्मूले उनमें वैल्यूज पुट करनी होती है, तो जिसने पढ़ रखा है बहुत इजी चीज़ है ये भी। फिर उसके बाद फिफ्थ में मैंने कहा था लास्ट टू ईयर से दोनों थ्योरी आ रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग का एडवांटेज डिसएडवांटेज, ये तो थ्योरी आएगा ही आएगा आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग का। एबीसी का न्यूमेरिकल भी आता है, लेकिन दो साल से थ्योरी दे रहे हैं, पता नहीं क्यों दे रहे हैं, बाकी न्यूमेरिकल भी है इसके अंदर। तो देखो what do you mean by activity based costing, how does it differ from the traditional costing system. हालाँकि इसका न्यूमेरिकल आपने पढ़ा हुआ होगा ना, तो ये चीज भी आपको समझ में आ जाएगी कि भाई क्या डिफरेंस है क्या है, तो उसको लैंग्वेज में लिखना होता है। फिर विद एग्जाम्पल एक बनाकर, जो आपने पहले कोई एग्जाम्पल किया हुआ है क्वेश्चन, तो उसी को एग्जाम्पल बना के अपन उसको बता भी सकते हैं, तो वो थ्योरी का भी बन जाता है आपका। अब ये तो लास्ट ईयर का है, एक, अ, 2020 का पेपर मैं आपको बताता हूँ जिसमें बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल आया था। ये देखिए तो 2020 का, इसमें फर्स्ट यूनिट में जो है पहला तो आपका जो है वो थ्योरी का आया था, explain the various cost, cost using the decision making, explain their characteristics. लेकिन दूसरा ये आपका जो, अब दूसरा वाला जो देखना 12 प्लस 8 कर दिया, तो एक तो इसने जो मेटल, जो मेटल कंट्रोल वाला पहला था उसका क्वेश्चन दे दिया, इसमें इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी वगैरह निकालते हैं ना वो, <clears throat> ये वाला economic order quantity discount offer वाला, और दूसरा साथ में आपको टेलर डिफरेंशियल मतलब लेबर का क्वेश्चन भी दे दिया, ठीक है। अच्छा, अब सेकंड यूनिट की बात करूँ तो सेकंड में आप ये देखो तो आपको यहाँ पर ओवरहेड का क्वेश्चन भी दे दिया, ठीक है, और साथ में सेकंड यूनिट, सेकंड यूनिट में दोनों ही आपको क्या दे दी, न्यूमेरिकल, ओवरहेड का भी न्यूमेरिकल दे दिया, और ये ये आपको देखो ये कॉस्ट वाला जो था यूनिट आउटपुट कॉस्टिंग, उसका भी न्यूमेरिकल, मतलब सेकंड यूनिट में दोनों न्यूमेरिकल दे दिए। थर्ड की बात करें तो थर्ड में मैंने कहा एक क्वेश्चन तो आपका आएगा ही आएगा Management Accounting का। तो Management Accounting क्या है, what the step will be taken while the installing a management accounting system in large size industry. फिर उसके बाद में ये आपका क्वेश्चन जो है वो किसका दे दिया आपको, marginal cost, application of marginal costing decision making. तो एक थ्योरी एक न्यूमेरिकल आ गया। फिर उसके बाद में अच्छा उसके अंदर भी थोड़ा देखिएगा, ये भी क्या कर रखा है आपके, हाँ ये तो इसका हो ही गया, और इसमें भी ऑप्शन दे दिया आपको। अरे इसमें भी क्या दे दिया ऑप्शन कि ये आपका जो है कैलकुलेट the selling price, तो वही आपको स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाना है, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट। तो इसके अंदर आपके कितने दे दिए, तीन, मतलब इसके अंदर आपको देखो थर्ड वाली यूनिट में है ना, एक तो ये क्वेश्चन दे दिया, एक ये दे दिया, और साथ में फिर ये भी दे दिया, मतलब और में तीन क्वेश्चन दे दिए आपको, करना तो एक ही था, दो न्यूमेरिकल दे दिए। अच्छा थर्ड यूनिट की बात करें तो थर्ड यूनिट में एक तो ये आपको क्या दे दिया भाई, एक सेकेंड, यहाँ कुछ न कुछ गड़बड़ है, ये क्या हो, अच्छा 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 ये थर्ड का आ गया। ये तो देखो आपके क्या था, सेकंड यूनिट थी ना, तो सेकंड यूनिट में एक तो आपका क्या आ गया, न्यूमेरिकल आ गया ओवरहेड वाला, ठीक है, और उसके बाद में हम्म ये है, है ना, उसके बाद में आपका दूसरा वाला क्वेश्चन भी न्यूमेरिकल, मैंने कहा दोनों ही न्यूमेरिकल आ गया, तो ओवरहेड का भी न्यूमेरिकल आ गया और ये कॉस्ट वाला भी आ गया। थर्ड यूनिट में मैंने कहा था एक तो आपके जो है वो क्या आ गया, Management Accounting का थ्योरी, और एक आपका न्यूमेरिकल आ गया। फिर उसके बाद में फोर्थ यूनिट की बात करें तो फोर्थ में भी दोनों न्यूमेरिकल है। देखो ये तो आपको जो दे दिया, किसका दे दिया, कैश बजट का, और कैश बजट के साथ साथ में स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का भी दे दिया। तो सेकंड यूनिट में भी दोनों न्यूमेरिकल आ गए, फोर्थ यूनिट में भी दोनों न्यूमेरिकल आ गए, और फिफ्थ यूनिट में ये एक तो एबीसी कॉस्टिंग वाला आपका न्यूमेरिकल आ गया और एक ये रिस्पॉन्सिबल अकाउंटिंग का क्या आ गया, थ्योरी। तो आपका करने का अगर थ्योरी मतलब जो अच्छी तरह से करें तो थ्योरी एक तो फर्स्ट जो चैप्टर था आपका Cost Accounting इंट्रोडक्शन जो था वो अच्छी तरह करें। एक आपका मैंने कहा Management Accounting जो इंट्रोडक्शन है उसको अच्छी तरह करें। और एक थर्ड में रेस्पॉन्सिबिलिटी Account जो है, ये आपका रेस्पॉन्सिबिलिटी Account है। ये तो मैंने कहा प्योर थ्योरी है, तो इन तीनों को तो आप कर सकते हो। इन दोनों में से तो 101% थ्योरी का क्वेश्चन आएगा। फर्स्ट वाले में से कुछ कह नहीं सकते कि फर्स्ट वाले में यूनिट क्या है, मतलब चैप्टर्स थोड़े से ज़्यादा हैं। चलिए अब अगर इसके अंदर <clears throat> theory का अगर अपन क्वेश्चन देखें तो देखो क्या बन सकता है, वो मैं आपको बता देता हूं। ये, ये आपका जो है वो थ्योरी के क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो मैं हल्के से बता देता हूं कि आप क्या चीज़ कर सकते हो। बाकी जब मैंने कहा आप चैप्टर्स कर रहे हैं तो थोड़ा सा डिटेल में ही कीजिएगा। फर्स्ट यूनिट में जो मैंने फर्स्ट चैप्टर कहा था, देखो what is mean by the cost accounting, give the objects and advantage. हालांकि ये लास्ट ईयर आ चुका है, लेकिन फिर भी इसको अच्छी तरह करना है क्योंकि फर्स्ट चैप्टर तो सॉलिड करना ही करना है, दोबारा रिपीट हो सकता है। एक explain the various cost use in decision making and explain their characteristics, और एक what is the mean of the cost accounting, difference between financial accounting and cost accounting. ठीक है, इसके अलावा भी कुछ टॉपिक मिलते हैं तो देखो पहले चैप्टर को अगर थ्योरी अपन सॉलिड करके जा रहे हो तो वो करना। सेकंड यूनिट की बात करें तो इसमें ओवरहेड डिफाइन करना है और give their classification and explain fixed and variable cost, और explain the over absorbed absorption and under absorption of overhead using the suitable example, और एक what do you mean by cost sheet और explain the cost sheet by suitable example. तो कॉस्ट शीट न्यूमेरिकल पढ़ोगे तो कॉस्ट शीट अपने आप बनानी आ जाएगी किस तरह से बनती है। ठीक है, थर्ड यूनिट की बात करें तो मैंने कहा Management Accounting, वो तो है इंपॉर्टेंट, इसमें मीनिंग स्कोप ऑब्जेक्टिव कर लो। Management accounting, what step will be taken while the installing a management accounting system in large size industry, और एक management accounting useful in effective planning by the financial manager, critically explain the statement. ठीक है, ये थ्योरी का बन सकता है। फोर्थ यूनिट की बात करें तो budgeting, what do you mean by budgeting, explain the flexible budget taking the suitable example, और एक define standard costing, discuss the advantage and limitations of techniques of standard costing, ये आपका हो सकता है। फिफ्थ यूनिट की बात करें तो रेस्पॉन्सिबल अकाउंटिंग को अच्छी तरह पढ़ के जाना भाई। Responsible accounting, what do, what are its characteristics, what are the advantage and limitations, what do you mean by responsibility accounting, और what are the different type of responsible centers.
फिर एक एबीसी वाला था, तो एबीसी का क्वेश्चन करें तो what do mean by ABC system, describe the objective and steps in activity based costing. लेकिन इसका न्यूमेरिकल और इसका न्यूमेरिकल कर लेना अच्छी तरह, इसका थ्योरी कर लेना, या फिर आप चाहो तो एबीसी जो सिस्टम है उसका थ्योरी न्यूमेरिकल दोनों सॉलिड कर लेना, तो भी काम हो जाएगा। तो बहुत ईजी है, लेकिन पढ़ना पड़ेगा। फाइनल ईयर में आप रिस्क नहीं ले सकते। फिर कह रहा हूँ केवल थ्योरी बेसिस पे नहीं जाना है, केवल जो न्यूमेरिकल अच्छा कर रहे हैं बच्चा, बच्चे, तो वो न्यूमेरिकल के साथ साथ में कुछ पोर्शन जो हैं वो हल्का सा थ्योरी भी देख लेना, ताकि उसमें भी अपन थोड़ा सा, क्योंकि अपन अच्छे से अच्छे मार्क्स फिर उसमें अचीव कर पाएंगे, कोई, कोई गुंजाइश नहीं रहेगी। ठीक है, तो इसे कीजिएगा। कोई दिक्कत हो तो कॉल या व्हाट्सएप कर लीजिएगा, लेकिन वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। और हमारी ऐप जो है dcm classes, वो आप डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर आपको मिलेंगी। Thank you.